हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Samrat Education में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप लोगों को bsc_agriculture 6th semester के विषय Post Harvest Management का पंद्रह सोलह मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन कराने वाला हूँ। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के लिए, तो पूरा वीडियो देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों पर शेयर कीजिएगा। पहला क्वेश्चन है, एपर्टाइजेशन क्या है? एपर्टाइजेशन, तो एपर्टाइजेशन जैसे देखिए नाम से दिख रहा है एपर्ट ना, तो ये अब एपर्टाइजेशन शब्द जो है इसको निकोलस एपर्ट ने दिया, ठीक है। निपोला, निकोलस एपर्ट ने ही फल परिरक्षण पर सबसे पहले कार्य किया था, ठीक है। फ्रूट प्रिजर्वेशन पर सबसे पहले कार्य इन्होंने ही किया था 1775 में, तो इन्हीं के नाम पर इसका नाम एपर्टाइजेशन रखा गया है। एपर्टाइजेशन जो है फूड को लंबे समय तक भंडारण के लिए एक प्रो-, प्रिजर्वेशन प्रोसेस है, प्रिजर्वेशन प्रक्रिया है, ठीक है। इस प्रक्रिया में भोजन को एक एयर टाइट कंटेनर में गर्म करके हार्मेटिक सीलिंग द्वारा जीवाणु रहित किया जाता है, ठीक है। तो एपर्टाइजेशन क्या हो गया? एपर्टाइजेशन फूड के लॉन्ग टर्म स्टोरेज के लिए, लंबे समय तक भंडारण के लिए एक प्रिजर्वेशन प्रोसेस है, एक परिरक्षण प्रक्रिया है, जिसे निकोलस एपर्ट के नाम पर रखा गया, ठीक है। निकोलस एपर्ट के नाम पर इसका नाम एपर्टाइजेशन रखा गया है। इस प्रक्रिया में भोजन को एक एयर टाइट कंटेनर में गर्म करके हार्मेटिक सीलिंग द्वारा जीवाणु रहित किया जाता है भैया, ठीक है। तो समझ में आ गया ना एपर्टाइजेशन। निकोलस एपर्ट ने ही सबसे पहले फ्रूट प्रिजर्वेशन का कार्य 1775 में किया था, ठीक है। तो याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है वीडियो। अगला F P O। F P O का पूरा नाम होता है फूड प्रोडक्ट ऑर्डर, ठीक है। फूड प्रोडक्ट ऑर्डर जिसे 1955 में लागू किया गया था, ठीक भैया, 1955 में इसे लागू किया गया था फूड प्रोडक्ट ऑर्डर को। यह क्या है? यह एक कानूनी दस्तावेज है, जो यह एक कानूनी प्रक्रिया बोल सकते हैं, जो खाद्य के उत्पादन के, खाद्य उत्पादन के प्रोसेसिंग, वैसे आपने किसी चीज़ का उत्पादन किया उसके प्रोसेसिंग के बारे में, जैसे आपने उसका उत्पादन किया, उसकी पैकिंग किए, वितरण किए, उसको उसका तो उसको बेचे, ये सब जो कर रहे हैं ना, यह प्रोसेस हो गया है। तो इस प्रोसेस के नियमों और मानकों को निर्धारित करता है कि आप नियम का पालन कर रहे हैं, मानकों का पालन कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या होता है कि जो भी उपभोक्ता है उसको सुरक्षित और गुणवत्तापूर्ण खाद्य का उपलब्ध कराना, ठीक है। उसको गुणवत्तापूर्ण और स्वस्थ भोजन उपलब्ध कराना ही फूड प्रोडक्ट ऑर्डर का मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। तो फूड प्रोडक्ट ऑर्डर क्या होता है समझ में आया ना। फूड प्रोडक्ट ऑर्डर यह पीओ का पूरा नाम है, जिसे 1955 ईस्वी में स्थापित किया गया था। यह एक ऐसी कानूनी प्रक्रिया है जिसमें खाद्य उत्पादन व उसके मा-, खाद्य उत्पादन के प्रोसेसिंग के नियमों और उसके मानकों को तैयार किया जाता है। इसका उद्देश्य है उपभोक्ताओं को सुरक्षित और गुणवत्तापूर्ण खाद्य उपलब्ध करवाना। अगला क्वेश्चन रहेगा ये भी मैच्योरिटी क्या होता है, ठीक है। मैच्योरिटी, तो मैच्योरिटी वह प्रक्रिया होती है या वह अवस्था होती है जिससे प्रोडक्ट जो होता है अपनी नेचुरल ग्रोथ को पूर्ण कर लेता है, ठीक है। मैच्योरिटी वह प्रोसेस होता है या वह स्टेज होता है जिस पर जो प्रोडक्ट होता है वह अपनी नेचुरल, अ, जो ग्रोथ होता है उसको पूरी तरह से पूर्ण कर लेता है।
तो उसको बोलते हैं मैच्योरिटी। अब ये इस समय खाने के योग्य हो गया होता है, ठीक है भैया। आगे चलिए चलते हैं। क्योरिंग, क्योरिंग क्या होता है, इंपॉर्टेंट बहुत है भाई। क्योरिंग क्या होता है, तो जो कंद वाली सब्जियां हैं, ठीक है, उनको खुदाई के बाद खेत में कुछ दिन के लिए छोड़ देने की प्रक्रिया को छोड़ देना, जिससे उनमें से कुछ नमी कम हो जाए, उसी को बोला जाता है क्योरिंग, ठीक है। जैसे आलू हो गया आपका, प्याज हो गया, लहसुन हो गया। तो कंद वाली सब्जियों की खुदाई के बाद उन्हें दो से पाँच दिन के लिए खेत में छोड़ दिया जाता है, जिससे उन उसके ऊपर की परत सूख जाती है, जिससे सब्जियों के अंदर की नमी का ह्रास नहीं होता है, ठीक है। सूक्ष्म जीवों का संक्रमण नहीं होता है तथा लंबे समय तक भंडारण क्षमता रहती है। इसी प्रक्रिया को क्योरिंग कहा जाता है, ठीक है। क्योरिंग क्या हो गया भाई, आपने जो कंद वाली फसल है उसको खेत में खुदाई किया, खुदाई के बाद क्या करेंगे, उसी खेत में कुछ टाइम तक देख देंगे, देखते होंगे गाँव में सभी लोग करते हुए हैं, कुछ टाइम तक छोड़ देंगे ताकि उसके ऊपर की जो उसका छिलका बोल सकते हैं या ऊपर की जो परत है वह सूख जाए। वह सूख जाएगा तो उसमें रेस्पिरेशन मतलब नमी का ह्रास नहीं होगा, ठीक है, और जीवों का संक्रमण भी नहीं होगा, लंबे समय तक उसको भंडारित किया जा सकेगा। तो इसी प्रोसेस को क्योरिंग कहा जाता है। क्योरिंग जो होता है कृत्रिम रूप से भी करवाया जा सकता है, ठीक है। क्योरिंग जो होता है, जैसे हम लोग नेचुरल, हम लोग नेचुरल, मैंने अभी बताया नेचुरल तरीके से कि उसको धूप में छोड़ दिया जाता है, इसको कृत्रिम तरीके से भी किया जा सकता है। तो प्याज व लहसुन में कृत्रिम रूप से क्योरिंग करने के लिए पैंतीस से चालीस डिग्री सेल्सियस तापमान पर नमी को बारह से चौदह घंटे के लिए रखा जाता है, ठीक है। क्योरिंग को कृत्रिम रूप से करने के लिए लहसुन और प्याज में पैंतीस से चालीस डिग्री सेल्सियस तापमान तथा नमी पर बारह से चौबीस घंटे के लिए रखा जाता है प्याज और लहसुन को। आलू में कृत्रिम रूप से क्योरिंग करने के लिए पंद्रह से बीस डिग्री सेल्सियस तापमान तथा नब्बे से पंचानवे प्रतिशत आर्द्रता पर पाँच से छः दिन के लिए रखा जाता है, ठीक है। तो भैया ये हो गया क्योरिंग। क्योरिंग मतलब एकदम आसान बात समझिएगा आप लोग, ज़्यादा फालतू कुछ जाने की जरूरत नहीं है। क्योरिंग वह प्रोसेस होता है जिसमें कंद वाली फसलों को खुदाई के बाद, ठीक है, या हार्वेस्टिंग के बाद कुछ दिन के लिए उसी खेत में छोड़ दिया जाता है या धूप में छोड़ दिया जाता है, ताकि उसके ऊपर का जो, उसका जो ऊपर का छिलका है या ऊपर का जो भाग है, परत है, वह सूख जाए, जिससे सब्जियों के अंदर की नमी का ह्रास ना हो, सूक्ष्म जीवों का संक्रमण ना हो और लंबे समय तक भंडारण क्षमता रहे, ठीक है। आगे देखेंगे प्री कूलिंग। क्योरिंग का उद्देश्य है भंडारण क्षमता को बढ़ाना। क्योरिंग का सबसे बड़ा उद्देश्य यही है कि भंडारण क्षमता को बढ़ाया जा सके। आप जहाँ दस दिन का भंडारण कर पा रहे हैं वहाँ पे आप पंद्रह दिन का भंडारण कर लें, यही क्योरिंग का मुख्य उद्देश्य है। अगला प्री कूलिंग। प्री कूलिंग भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है प्री कूलिंग, और हंड्रेड परसेंट ये आएगा प्री कूलिंग भाई, क्योंकि बार बार पूछता है प्री कूलिंग। तो प्री कूलिंग क्या होता है, तो फलों व सब्जियों को तुड़ाई के तुरंत बाद कम तापमान से उपचारित करना प्री कूलिंग कहलाता है। प्री कूलिंग से फलों और सब्जियों की सेल्फ लाइफ हीट निकल जाती है, ठीक है, सॉरी सेल्फ हीट निकल जाती है, जिसके कारण सारी उपापचयी क्रिया जैसे श्वसन, एंजाइम सक्रियता आदि बंद हो जाते हैं, जिससे भंडारण क्षमता बढ़ती है। यातायात के दौरान प्यूल व सब्जियां खराब नहीं होती, ठीक है। क्या समझ में आया आप लोगों को? प्री कूलिंग हुआ, प्री कूलिंग जैसा कि पहले से ही पता चला है, प्री कूलिंग मतलब क्या है कि भाई जब आप फलों सब्जियों को काट लेते हैं ना तो उसके अंदर जो होता है एक हीट पाई जाती है, ठीक है, फील्ड हीट पाई जाती है, ठीक है। तो रिमूवल ऑफ फील्ड हीट, इसको बोल सकते हैं रिमूवल ऑफ फील्ड हीट, मतलब फलों के अंदर से या सब्जियों के अंदर से फील्ड हीट को निकालना ही क्या कहलाता है भैया, प्री कूलिंग कहलाता है। अनाजों के अंदर से भी आप देखते होंगे गांव में गेहूं जब काटते हैं ना तो उसको कुछ दिन तक बाहर ऐसे ही छोड़ देते हैं ढेर लगा के, ताकि उसके अंदर से जो फील्ड हीट है वह निकल जाए। जब फील्ड हीट उसके अंदर से निकल जाएगा तो उसकी सेल्फ लाइफ अपने आप बढ़ जाएगी। जब किसी चीज़ की सेल्फ लाइफ बढ़ जाएगी तो उसके वैल्यू बढ़ जाएगी, और वैल्यू बढ़ जाएगी तो इकोनॉमिक बेनिफिट ज़्यादा होगा, ठीक है भैया। तो फलों और सब्जियों को तुड़ाई के तुरंत बाद कम तापमान से उपचारित करना प्री कूलिंग कहलाता है, या प्री कूलिंग वह प्रक्रिया है जिसमें फील्ड हीट को रिमूव किया जाता है, ठीक है। फलों या सब्जियों में से फील्ड हीट को रिमूव किया जाता है। प्री कूलिंग से फलों और सब्जियों की सेल्फ हीट को निकाली जाती है, जिसके कारण सारी उपापचयी जो क्रियाएं होती है जैसे श्वसन, एंजाइम सक्रियता आदि को बंद हो जाते हैं, जिससे भंडारण क्षमता बढ़ती है और यातायात के दौरान पेउल और सब्जियां खराब नहीं होती है। प्री कूलिंग का सेफ मुख्य सिद्धांत है सेल्फ हीट को दूर करना या फील्ड हीट को दूर करना। प्री कूलिंग का उद्देश्य है भंडारण क्षमता को बढ़ाना, ठीक है, भंडारण क्षमता को बढ़ाना ही इन सभी का मुख्य उद्देश्य है। आगे देखते हैं प्री कूलिंग की कुछ विधियां भी है। पहला हाइड्रो कूलिंग, तो कुछ सब्जियां ऐसी हैं जिनको पानी में डालकर उसको प्री कूलिंग किया जाता है उसका। तो यह विधि हरे पत्ते वाली सब्जियों में अपनाई जाती है। जो हरे पत्ते वाली सब्जियां होती है, पालक हो गया, धनिया हो गया, इन ये सब जो सब्जियां हैं इन इनमें से इनमें किया जाता है, ठीक है। तो इसमें हाइड्रो कूलिंग किया जाता है। यह विधि हरे पत्ते वाले सब्जियों में अपनाई जाती है। और दूसरा रूम कूलिंग, तो यह लगभग सभी फल और सब्जियों में अपनाई जाती है। और अगला फोर्स एयर कूलिंग, मैं थोड़ा थोड़ा बता दे रहा हूँ क्योंकि यदि लॉन्ग भी पूछे तो आप लोग वहाँ पे लिख सके पॉइंट बना के। मैं तो अभी अगला वीडियो आएगा ही, लेकिन मैं थोड़ा थोड़ा बता दे रहा हूँ, ठीक है। अगला फोर्स एयर कूलिंग, तो यह सभी फलों सब्जियों में अपनाई जा सकती है। अगला वैक्यूम कूलिंग, कूलिंग तो यह विधि महंगी होती है, यह मुख्यतः फूलों में अपनाई जाती है, ठीक है। वैक्यूम कूलिंग, कूलिंग जो फूलों में अपनाई जाती है। तो यह था आप लोगों का भैया प्री कूलिंग। प्री कूलिंग मैंने बता दिया। आप देखेंगे डीग्रेनिंग, डीग्रेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट है सब। डीग्रेनिंग क्या होता है, तो नॉन क्लाइमेट्रिक फल जैसे नींबू वर्गीय फलों में पकने के बाद भी उनमें हरा रंग दिखाई देता है। इस हरे रंग को दूर करने के लिए इथाइलिन का उपचार दिया जाता है, जिससे उन पर सुनहरी, पीला या अथवा नारंगी विकसित हो जाता है, जिसे डिग्रेनिंग कहते हैं, ठीक है भैया। समझ में आया। जो नींबू वर्गीय फल होते हैं मुख्य रूप से उनको पकने के बाद भी देखते होंगे कुछ नींबू जो है हरा दिखाई देता है, तो वह हरा दिखेगा तो भाई उसकी मार्केट वैल्यू जो कम हो जाएगी, क्योंकि लोग सोचेंगे कच्चा है, तो वो भले पका रहेगा लेकिन सब लोग सोचते हैं कच्चा है। तो इसके लिए क्या किया जाएगा, उसकी मार्केट वैल्यू को बढ़ाने के लिए इथिलीन के द्वारा उसको उपचारित किया जाता है। जब उसको उपचारित कर दिया जाता है तो उसका जो रंग है सुनहरा पीला हो जाता है और नारंगी हो जाता है, जिससे क्या होता है भैया उसका मार्केट वैल्यू बढ़ जाता है। तो इसी को बोला जाता है डिग्रेनिंग, ठीक है।
हमें PostharvestManagement में सबसे मुख्य उद्देश्य हमारा भाई मार्केट वैल्यू बढ़ाना, वैल्यू को ऐड करना, ठीक है भैया। तो डेग्रेनिंग क्या होता है, यह एक नॉन क्लाइमेट्रिक फल जैसे नींबू वर्गीय फलों में पकने के बाद उनमें हरे रंग को दिखाई देना देता है। इस हरे रंग को दूर करने के लिए इथाइलिन का उपचार दिया जाता है, जिससे उन पर सुनहरे पीले अथवा नारंगी रंग विकसित होता है, जिसे डिग्रेनिंग कहते हैं। डिग्रेनिंग मुख्य रूप से संतरे में की जाती है, ठीक है। डिग्रेनिंग का उद्देश्य गुणवत्ता को बढ़ाना होता है, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है, गुणवत्ता को बढ़ाना, और उन दोनों का उद्देश्य क्या था, भंडारण क्षमता को बढ़ाना। आगे देखेंगे ग्रेडिंग या श्रेणीकरण, ठीक है। तो फलों और सब्जियों को उनको आकार, आकृति तथा रंग के अनुसार अलग अलग श्रेणियों में बांटना एक ग्रेडिंग अर्थात श्रेणीकरण कहलाता है, ठीक है। अब भाई आपने क्या किया, सेब की तुड़ाई की है, कोई सेब छोटा है, क्या कोई सेब बड़ा है, कोई सेब खराब है, कोई सेब टेढ़ा मेढ़ा है, तो इनमें क्या करेंगे, जो अच्छे क्वालिटी के सेब है उसको अलग करेंगे, क्योंकि भाई यदि सभी को एक ही मिलाएंगे तो भाई उसकी जो मार्केट वैल्यू है कम हो जाएगी। तो जो बड़ा वाला है इसको अलग कर देंगे, जो छोटा वाला उसको अलग कर देंगे, जो ख़राब है उसको अलग कर देंगे। तो जो बड़ा वाला भाई इसका रेट ज़्यादा मिलेगा, इसका थोड़ा सा कम मिलेगा, इसका थोड़ा सा और कम मिलेगा। तो यह इसलिए क्या किया जाता है, ग्रेडिंग किया जाता है, ताकि उसकी मार्केट वैल्यू जो है वो बनी रहे और फलों में किसी प्रकार की गुणवत्ता खराब ना हो, लोगों को देखने में भी अच्छा लगे, ठीक है। तो ग्रेडिंग क्या होता है, फलों और सब्जियों को उनको आकार, आकृति और रंग के अनुसार अलग अलग श्रेणियों में बांटना, ठीक है। जब फलों को आकार, आकृति और रंग के अनुसार अलग अलग श्रेणी में बांट देंगे तो उसको श्रेणीकरण या ग्रेडिंग बोला जाता है। श्रेणीकरण का उद्देश्य गुणवत्ता को बढ़ाना तथा अधिक मुनाफा कमाना होता है, ठीक है। ग्रेडिंग का मुख्य उद्देश्य देखिए यहाँ पर दिया भी है, क्वालिटी को इम्प्रूव करना और अधिक मुनाफा कमाना, ठीक है, अधिक इकोनॉमिक बेनिफिट होना। अगला है सॉर्टिंग। तो फलों और सब्जियों में से गले सड़े हुए फलों सब्जियों को निकालना सॉर्टिंग कहलाता है, ठीक है। जब सब्जियों का बहुत सारा ढेर रहेगा उसमें से जो सड़ा गला सब्जी उसको निकालने की प्रक्रिया को सॉर्टिंग बोला जाता है। सॉर्टिंग का उद्देश्य होता है गुणवत्ता बढ़ाना और अधिक मुनाफा कमाना, ठीक है। इसका भी उद्देश्य मुनाफा कमाना अधिक होता है। अगला वैक्सिंग। वैक्सिंग या मोम की परत चढ़ाना, ठीक है। तो फलों और सब्जियों को लंबे समय तक खाए योग्य बनाए रखने के लिए या उसकी सेल्फ लाइफ को बढ़ाने के लिए उसमें वैक्सिंग किया जाता है। वैक्सिंग से क्या होता है भाई, उसकी जो क्षमता होती है वह बढ़ जाती है, ठीक है, गुणवत्ता बढ़ जाती है, भंडारण क्षमता बढ़ जाती है। तो चलिए देख लेते हैं वैक्सिंग। तो फलों और सब्जियों पर खाने योग्य मोम की परत चढ़ाने को वैक्सिंग कहते हैं, ठीक है। फलों और सब्जियों पर एक खाने योग्य मोम मिलता है, उसको चढ़ाने की प्रक्रिया को ही वैक्सिंग कहते हैं। वैक्सिंग से नमी का ह्रास नहीं होता है, जो देखिए नमी कम नहीं होगा भाई तो उसकी क्वालिटी बनी रहेगी, ठीक है। तो नमी का ह्रास नहीं होता है, उपापचयी क्रिया जैसे श्वसन आदि बंद हो जाते हैं, सूक्ष्म जीवों का संक्रमण नहीं होता है, भंडारण क्षमता बढ़ती है तथा फल और सब्जियां चमकदार दिखाई देती हैं, ठीक है। जिस सब्जी पर फल पर आप लोग मार्केट में देखते होंगे जो सेब आता है बहुत चमकता है भाई, उसको क्या किया था, उसको वैक्सिंग किया होता है, उसके ऊपर वैक्स लगा होता है तो तभी वो बहुत दिन तक चलता भी है और उसको देखने में भी थोड़ा सा अच्छा लगता है, चमकदार दिखता है और सुंदर दिखता है, तो सब लोग खरीदते भी है। मार्केट वैल्यू भी उसकी बढ़ जाती है, उसका जो स्टोरेज है, स्टोरेज कैपेसिटी वो भी बढ़ जाता है। तो फलों और सब्जियों पर खाने योग्य मोम की परत चढ़ाने को वैक्सिंग कहते हैं। वैक्सिंग से नमी का ह्रास नहीं होता है, उपापचयी क्रिया जैसे श्वसन आदि को आदि बंद हो जाते हैं। देखिए हमें यदि किसी चीज़ की क्वालिटी को बढ़ाना है तो हम उसकी श्वसन को रोक देंगे, ठीक है, ऐसा कर देंगे कि वहाँ पर जो सूक्ष्म जीव है वह न जा पाएँ, ठीक है। तो उपापचय क्रिया से श्वसन आदि को बंद कर देंगे, सूक्ष्म जीवों का संक्रमण नहीं होता है, भंडारण क्षमता बढ़ती है और फल सब्जियां चमकदार दिखाई देने लगती हैं। वैक्सिंग का मुख्य उद्देश्य है गुणवत्ता व भंडारण क्षमता को बढ़ाना। समानता बाजार में दो तरह के वैक्स प्रचलित होते हैं, एक डब्ल्यू वैक्स, ओ वैक्स। इनमें सर्वाधिक ओ वैक्स का यूज किया जाता है, ठीक है। वैक्सिंग भी पूछ सकता है एग्जाम में, इसको भी देख लेंगे भाई। अगला राइपेनिंग। राइपेनिंग क्या है? तो फलों और सब्जियों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए उन्हें परिपक्व अवस्था में तोड़कर पाँच सौ से एक हज़ार पीपीएम इथिलीन का उपचार देते हैं, ठीक है। जब फलों को कृत्रिम रूप से पकाया जाता है, घर पे देखते होंगे आम लाते हैं तोड़ के, उसको मार्केट में कार्बाइड मिलता है या इथिलीन मिलता है, बोल सकते हैं कार्बाइड बोलते हैं उसको, तो उससे क्या किया जाता है कि पका दिया जाता है। मतलब फलों को कृत्रिम रूप से पकाने की प्रक्रिया को ही राइपेनिंग कहते हैं भैया, ठीक है। अगला पैकिंग क्या होता है? तो फलों और सब्जियों को दूर बाजार में भेजने के लिए, उनकी जानकारी प्रदान करने के लिए, भंडारण क्षमता को बढ़ाने के लिए अलग अलग पैकिंग में पैक किया जाता है। पैकिंग क्या होता है समझ में आया ना भाई? लम दूर दूर तक भेजने के लिए कोई प्रोडक्ट है उसको पैक करेंगे तो आप दूर दूर तक भेज सकेंगे, ठीक है। उस पर उसकी जानकारी भी लिखी रहेगी, उसकी जो भंडारण क्षमता वह भी बढ़ जाएगी और अलग अलग पैकेटों में उसको पैक करके भेजा जाता है, तो इसे पैकिंग बोल सकते हैं। अंगूर की पैकिंग ग्रेप्स गार्ड में की जाती है, जिसमें पोटेशियम मेटाबाइसल्फाइड का उपयोग किया जाता है, ठीक है। तो यह क्या पैकिंग है, ये भंडारण। तो फल व सब्जियों को लंबे समय तक ताज़ा रखने के लिए कम तापमान व अधिक अपेक्षित आर्द्रता पर रखा जाता है, इसे भंडारण कहते हैं। भंडारण गृह कई प्रकार के होते हैं भैया। एक होता है सेलर स्टोरेज, सोलर स्टोरेज, एक होता है रेफ्रिजरेटर, एक होता है फ्रिज भंडार, एक होता है कोल्ड स्टोरेज, शीतगृह भंडार, ठीक है। तो देख लेते हैं इसको भी थोड़ा थोड़ा। जो सोलर स्टोरेज होता है, इस प्रकार के भंडार गृह में तापमान पंद्रह डिग्री सेल्सियस के आसपास रखा जाता है। भंडारण क्या तो समझ में आ गया ना, फलों और सब्जियों को लंबे समय तक ताज़ा रखने के लिए कम तापमान व अधिक अपेक्षित आर्द्रता पर रखा जाता है, जिसे भंडारण कहते हैं। भंडारण गृह कई प्रकार के होते हैं, पहला सेलर सोलर स्टोरेज, रेफ्रिजरेटर भंडार गृह, फ्रिज भंडार गृह, कोल्ड स्टोरेज। चलिए देख लेते हैं। इस प्रकार के भंडार गृह में तापमान पंद्रह डिग्री सेल्सियस के आसपास रहता है। जो रेफ्रिजरेटर स्टोरेज होता है इस तरह के भंडार गृह में तापमान पाँच डिग्री सेल्सियस रखा जाता है। और जो फ्रिज भंडार गृह होता है, ठीक है, इस तरह के भंडार गृह में तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे ऋणात्मक रखा जाता है, ठीक है। इस तरह के भंडार में जो गृह भंडार में तापमान है वह जीरो डिग्री सेल्सियस से नीचे ऋणात्मक में रखा जाता है। अगला है कोल्ड स्टोरेज या शीत भंडार गृह। तो इस तरह के भंडार गृह में फलों और सब्जियों के अनुसार तापमान व अपेक्षित आर्द्रता को नियंत्रित किया जाता है, ठीक है। और भारत में इसी प्रकार के भंडार गृह प्रचलित हैं, भारत में इसी प्रकार का भंडार गृह प्रचलित है। और भी भंडार गृह है, जैसे अगला है कंट्रोल एटमॉस्फेरिक स्टोरेज, ठीक है। इस प्रकार का जो देखिए मैं बता देता हूँ, मैंने उसका फोटो नहीं लिया है। जो कंट्रोल एटमॉस्फेरिक स्टोरेज होता है, इस प्रकार के भंडार गृह में तापमान और अपेक्षित आर्द्रता के साथ साथ गैसों की सांद्रता व सांद्रता का भी नियंत्रण किया जाता है, ठीक है। जो कंट्रोल एटमॉस्फेरिक स्टोरेज होता है उसमें भंडार गृह में तापमान व अपेक्षित आर्द्रता के साथ साथ गैसों की सांद्रता का भी नियंत्रण किया जाता है। सामान्यतः इस भंडार गृह में ऑक्सीजन की सांद्रता को कम कर दिया जाता है तथा कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता को बढ़ा दिया जाता है, ठीक है। इस भंडार गृह में खर्च सर्वाधिक होता है, लेकिन भंडारण क्षमता की भी सबसे अधिक होती है, ठीक है। यह जो भंडार गृह मैंने बताया कंट्रोल एटमॉस्फेरिक भंडार गृह, इसमें भंडारण सबसे अच्छा होता है, सबसे अधिक भी होता है, लेकिन खर्च भी लगता है। और इसके बाद दूसरा होता है मॉडिफाइड एटमॉस्फेरिक स्टोरेज, ठीक है, इसको एम ए स्टोरेज बोलते हैं, मॉडिफाइड एटमॉस्फेरिक स्टोरेज। तो इस प्रकार के भंडार गृह में वायु का आदान प्रदान होता है। इसमें फलों व सब्जियों को रखने के बाद उनका तापमान व आर्द्रता को नियंत्रित करके भंडार गृह को पूर्ण रूप से बंद कर दिया जाता है। कुछ समय बाद ऑक्सीजन की सांद्रता घट जाती है तथा कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता बढ़ जाती है, जिससे श्वसन पूर्णतः बंद हो जाता है तथा लंबे समय तक फलों और सब्जियों का भंडारण रहता है, ठीक है। एक भंडारण प्रक्रिया जीरो एनर्जी कूल चैम्बर, जिसको बोलते हैं Z E C C, Z E C C zero energy cool chamber, इसको लांग में पूछ देता है जेड ई सी सी। थोड़ा सा मैं बता दे रहा हूँ क्योंकि इंपॉर्टेंट है भाई, तो इसको लांग में भी कम बताना पड़ेगा इसके लिए। तो जीरो एनर्जी कूल चैम्बर क्या है, तो यह एक प्रकार का कूलिंग चैम्बर जिसमें किसी प्रकार की ऊर्जा की आवश्यकता लगती ही नहीं, इसीलिए इसको जीरो एनर्जी कूल चैम्बर बोलते हैं। यह जो जीरो एनर्जी कूल चैम्बर है, इसकी खोज उन्नीस सौ बयासी में भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान केंद्र पूसा नई दिल्ली में एस के राय और खुर्दिया द्वारा किया गया था, ठीक है। एस के राय और खुर्दिया नाम के वैज्ञानिक ने इस भंडार गृह की खोज किया था। इसमें किसी भी प्रकार की ऊर्जा की आवश्यकता नहीं होती है। यह तापमान वाष्पीकरण के सिद्धांत पर काम करता है, ठीक भैया। चलिए आगे देखते हैं, उम्मीद करते हैं समझ में आया होगा। पाश्चराइजेशन या पाश्चरीकरण, अगला क्वेश्चन है पाश्चरीकरण या पाश्चराइजेशन। तो फलों व सब्जियों को 100 डिग्री सेल्सियस से कम तापमान पर गर्म करने से उनके अंदर उपस्थित सूक्ष्मजीव नष्ट हो जाते हैं, ठीक है। फल और सब्जियों को 100 डिग्री सेल्सियस से कम तापमान पर जब गर्म कर दिया जाता है तो उसके अंदर जो उपस्थित सूक्ष्मजीव होते हैं वह नष्ट हो जाते हैं और निष्क्रिय हो जाते हैं।
उनके बीजाणु जो होते हैं वह भी निष्क्रिय हो जाते हैं, जिससे कुछ दिनों के लिए फलों व सब्जियों का परिरक्षण हो जाता है, प्रिजर्वेशन हो जाता है, ठीक है। ये जो पाश्चरीकरण है इसकी खोज लुइस पाश्चर ने किया था। तो पाश्चरीकरण क्या है समझ में आ गया ना। पाश्चरीकरण में फलों सब्जियों को सौ डिग्री सेल्सियस से कम तापमान पर, लगभग अस्सी से नब्बे डिग्री सेल्सियस तापमान पर क्या किया जाता है, गर्म किया जाता है, जिससे उसके अंदर जो सूक्ष्म जीव होते हैं, बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई, सब कुछ, वह सब क्या होते हैं, नष्ट हो जाते हैं और निष्क्रिय हो जाते हैं, उनके बीजाणु भी निष्क्रिय हो जाते हैं, जिससे कुछ दिनों के लिए फल और सब्जियों का परिरक्षण हो जाता है। इसकी खोज लुइस पाश्चर ने किया था। अगला है ब्लांचिंग, इसको भी बीवीकरण बोला जाता है, बीवीकरण बोला जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट भाई ब्लांचिंग। तो फलों और सब्जियों को दो से पाँच मिनट के लिए उबालने से उनके एंजाइम निष्क्रिय होते हैं, जिससे उपापचयी क्रियाएं बंद हो जाती हैं तथा रंग अच्छा बना रहता है। इस क्रिया को ब्लांचिंग कहते हैं, ठीक है। फलों और सब्जियों को कुछ मिनट के लिए, जैसे दो से पाँच मिनट के लिए उबालेंगे, उबालने के बाद उसको ठंडे पानी में डाल देंगे, ठीक है। पहले तो खूब गर्म कर देंगे, उसको उबाल देंगे, उबालने के बाद तुरंत उसको ठंडे पानी में डाल देंगे, तो उसको बोलते हैं ब्लांचिंग, ठीक है भैया। तो फलों और सब्जियों को दो से पाँच मिनट के लिए उबालने से उनके एंजाइम निष्क्रिय हो जाते हैं, जिससे उपापचयी क्रिया बंद हो जाती है तथा रंग अच्छा बना रहता है। इस क्रिया को ब्लांचिंग कहते हैं। कुछ फल जैसे आंवला तथा खजूर आदि में ब्लांचिंग की क्रिया छः से दस मिनट तक की जाती है। ब्लांचिंग मुख्यतः सब्जियों में की जाती है। प्याज, लहसुन तथा आम में ब्लांचिंग की क्रिया नहीं की जाती है। ब्लांचिंग सामान्यतः प्रोसेसिंग से पहले की जाती है ताकि प्रोसेसिंग के बाद उत्पाद का रंग अच्छा बना रहे तब फल और सब्जियां मुलायम रहे, ठीक है। तो ब्लांचिंग समझ में आ गया, उम्मीद करते हैं समझ में आ ही गया होगा। आगे देखते हैं भाई स्टेरिलाइजेशन, ठीक है, स्टेरिलाइजेशन एक एक क्वेश्चन और देख लीजिएगा। रोस्टिंग, रोस्टिंग क्या होता है भाई? तो रोस्टिंग वह प्रक्रिया होती है जिसमें फलों सब्जियों को सीधा आग में गर्म करना किया जाता है, आग में रोस्ट कर दिया जाता है, उसको बोलते हैं रोस्टिंग, ठीक है। अगला स्टेरिलाइजेशन या निर्जवीकरण। तो जब फलों व सब्जियों को सौ डिग्री सेल्सियस अथवा इससे अधिक तापमान पर गर्म करने से उनमें उपस्थित सभी सूक्ष्मजीव तथा उनके बीजाणु पूर्णतः नष्ट हो जाते हैं, तो इस क्रिया को निर्जीवीकरण कहते हैं। हमने पाश्चराइजेशन में क्या देखा था भैया, वहाँ पे जो फल और सब्जी थे उसको सौ डिग्री सेल्सियस से कम तापमान पर गर्म करते थे, और यहाँ स्टेरिलाइजेशन में सौ डिग्री सेल्सियस से अधिक तापमान पर गर्म करेंगे। गर्म करने से उनके अंदर जो उपस्थित सभी सूक्ष्म जीव होते हैं, उनके बीजाणु होते हैं, वह पूर्णतः नष्ट हो जाते हैं। इसी क्रिया को निर्जीवीकरण या स्टेरिलाइजेशन कहा जाता है। सामान्यतः अम्लीय फल व सब्जियों में निर्जीवीकरण सौ डिग्री सेल्सियस तापमान पर किया जाता है, ठीक है। अम्लीय व सब्जियों में निर्जीवीकरण जो है वह सौ डिग्री सेल्सियस तापमान पर किया जाता है। क्षारीय व क्षारीय फल व सब्जियों का निर्जीवीकरण एक सौ पंद्रह से एक सौ इक्कीस डिग्री सेल्सियस तापमान पर किया जाता है। तो यह तो हो गया कुछ क्वेश्चन, आगे देख लेंगे। तो एक क्वेश्चन और है, दो क्वेश्चन जैम के बारे में और थोड़ा सा जेली के बारे में, ठीक है। इसके बारे में लॉन्ग में पढ़ना है, लेकिन थोड़ा सा बता देता हूँ, एक नंबर में पूछ सकता है भाई, तो इसकी वजह से। जैम, इसको फल पाक भी बोलते हैं भैया हिंदी में, ठीक है, फल पाक भी बोलते हैं।
तो फलों का गूदा चीनी व खटास मिलाकर बनाया गया जो अपारदर्शक पदार्थ होता है उसको जैम कहते हैं, ठीक है। देखिए याद रखिएगा, जैम में फल का गूदा चीनी व खटास को मिलाकर बनाया गया है। जो जेली होता है भैया ना, यहाँ पर फलों का रस चीनी खटास को मिलाकर बनाया जाता है। तो थोड़ा सा मैं यहीं पे अंतर बता देता हूँ। जैम में फलों का गूदा चीनी व खटास मिलाया जाता है, जेली में फलों का रस चीनी व खटास मिलाया जाता है, ठीक है। तो चलिए देखते हैं जैम, फलों का गूदा चीनी और खटास मिलाकर बनाया गया अपारदर्शक पदार्थ जैम कहलाता है, ठीक है। यह एक अपारदर्शक पदार्थ होता है, इसको जैम कहते हैं। जैम बनाने के लिए सबसे उपयुक्त फल सेब है, ठीक है। इस जैम जो होता है इसका टोटल सॉल्यूबल सॉलिड जो होता है, टी एस एस जो होता है वो अड़सठ प्रतिशत होता है। एसिडिटी इसमें जीरो दशमलव पाँच से जीरो दशमलव छः होती है। फलों में फलों का भाग जो होता है जैम में पैंतालीस प्रतिशत फल होता है, ठीक है, पैंतालीस प्रतिशत फल होता है। और अन्य फल जैसे आम, अंगूर, स्ट्रॉबेरी, पपीता, इन सभी से जैम बहुत ही अच्छा बनता है, ठीक है। इसमें चीनी की मात्रा जो होती है वह खट्टे फलों में एक किलोग्राम और मीठे फलों में एक किलोग्राम, ठीक है। जैम का पीएच मान तीन दशमलव पाँच होता है। जैम की पहचान, तैयार होने की पहचान यही है कि थर्मामीटर द्वारा अंतिम एक सौ पाँच डिग्री सेल्सियस रिफ्रेक्टोमीटर द्वारा इसको नापा जा सकता है और भार द्वारा भी नापा जा सकता है। तैयार जैम का वजन चीनी की गुना, चीनी का गुना होना चाहिए, ठीक है। अगला चादर द्वारा, तो इन सभी मेथड द्वारा हम लोग पहचान कर सकते हैं जैम तैयार हो गया है कि नहीं। अगला जेली या अवलेह इसको बोलते हैं। तो फलों के रस, चीनी व खटास को एक साथ मिलाकर तैयार किया गया पदार्थ जेली कहलाता है। जेली का जो मुख्य घटक होता है, मुख्य कंपोनेंट होता है, वो होता है पेक्टिन, ठीक है। क्या होता है भैया पेक्टिन? जेली बनाने के लिए सबसे उपयुक्त फल होता है अमरूद। अमरूद का सबसे अच्छा जेली बनता है, ठीक है। जेलों में पेक्टिन कैल्शियम पेक्टेट के रूप में होता है, ठीक है। फलों में पेक्टिन जो होता है कैल्शियम पेक्टेट के रूप में होता है। इसमें इसका जो टी एस एस है वो पैंसठ है और जो जैम था उसका टी एस एस अड़सठ था। इसकी एसिडिटी जीरो दशमलव सात पाँच है, उससे सात पाँच से जीरो दशमलव नौ है और जैम की जो एसिडिटी थी वो जीरो दशमलव पाँच से जीरो दशमलव छः है। जैम और जेल में अंतर पूछ सकता है, तो अंतर में आप लोग यही सब लिख दीजिएगा। इसका पे इसमें एक परसेंट पेक्टिन पाया जाता है, ठीक है। फल का रस इसमें पैंतालीस परसेंट होता है, उसमें भी फल का भाग पैंतालीस परसेंट होता है। इसका पीएच तीन दशमलव दो होता है, उसका पीएच तीन दशमलव पाँच होता है। इसका अंतिम उबाल बिंदु एक सौ पाँच डिग्री दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस होता है, उसका अंतिम उबाल बिंदु एक सौ पाँच डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है। जैम बनाने के लिए पूर्ण पके तथा जेली बनाने के लिए अर्ध पके फलों का चुनाव करना चाहिए, ठीक है। यहाँ पर बताया गया है कि जैम बनाने के लिए पूर्ण पके फल तथा जेली बनाने के लिए अर्ध पके फलों का चुनाव करना चाहिए। तो यह था आप लोगों का कुछ क्वेश्चन जो कि मैंने बताया। उम्मीद करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने दोस्तों को शेयर कीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।